द्रविडे शाहम के द्रविड देश मा मारोज जन्म थयो कारण के द्रविड देश मा आचारियो प्रगट थया अन फरीती भक्ती नी स्थापना करी परन्तु गुर्जर प्रदेश मा आवी न हूँ जीर्ण थे गई उपन ब्रद्ध थे गई अन जारे हूँ ब्रिंदावन मा आवी ब्रज मा आवी अईया जे ब्रिंदावन पुनह प्राप्यम जे शब्दनाव प्रयोग करयो छे ये ब्रिंदावन एकले आकू समस्त ब्रज मंडल ब्रहद ब्रिंदावन पांच प्रकारना बतावा मा आव्या छे ब्रहद ब्रिंदावन ना पांच स्वरूप छे एक छे आदी ब्रिंदावन एटले के कामवन जे आपड़े जईये छिए बीजू छे स्वरूप व्रंदावन एटले के शिक गिर्राजी तरेटी आदी त्रीजू छे लीला व्रंदावन एटले वरतमान व्रंदावन मां आपड़े जे स्थानू पर जहिए एने लीला व्रंदावन कहवाई छे चोथू छे निज ब्रिंदावन एले नंद गाउं अने पांचुमुचे धाम ब्रिंदावन एटले बड़साना आधिक शेत्र एटले अईया जे भक्ती वात करे छे के ब्रिंदावन पुनह प्राप्यम नवी नेईव सुरू पिणी नारजी जारे हों ब्रिंदावन मा आवी तो पुनह तरून थे गई परन्तु मारा आबनने दिकराओ तो ब्रिद छे अवे आपज बताओ जेना आगड एना दिकराओ एना पुत्र ब्रिद होए मा तरून होए तो पची एना मननी सूस्तिती होए देखिए बड़ी एक अच्छी बात यहां में समझनी है हम सबके अंदर रही हुई भक्ती आपणा बदानी भक्ती जे आपणा घर परिवार लौकिक संसार मा रही ने जे ब्रुद्ध थे गई छे भक्ती तो बदानी अंदर छे पर ये ब्रुद्ध थे गई पर ये ब्रुद्ध भक्ती तरूण क्या रहे बने ये भक्ती कहे चे ब्रिंदावनम पुन प्राप्यम कि जा रहे युँँ ब्रिंदावनमा गई एटले वेश्नों जनों पन वारम वार ब्रजमा जवानी इच्छा राखे ब्रजमा शुकाम आपणे जेए बुछ वह भक्ति ने अने अन्सटेंवा थरून करव वह अलुर। समझी गया ने बद्ध ले अगल के लेकल नतीन सब्सक्राइदे के लुद समय गया. तो महुरू हाद से भठाव भी दे ऊवह ने खिवा मांग गश्ने को आप वह आपुर्जंश में न forge फैने नाच युद तो अ कुछा नाच नाचता स Warm आप tres डिलो, हश्ञनी नहें तो पर फर्स डिलों फिलो, वर्याओं मच दिलो, ब्रंदावन में वर्यूधवन समा फरीती तरुन थाई जाए छेह जशे है आने ठाकूर्जी से इसे धी तरुन भक्ति पसंदा छे ने घैरी भक्ति प्रहुने प्रसंद नहीं ठी भागवान ने प्रसंदा उत्सा उस्षरा होई, अमंग आपड़े यात्रा करिए ब्रजवास करिए ये भावना थी एक आजे आपड़ु आजे कथा अने आजे कथा नुँ आजा कुक्षेत्र कि ये नंद भवन में हम बैठे वे ब्रजभूमी में आज सामे शिकिराज बावा शिकिराज जिनी तरेटी अने अनु आ आवशो त्यारे जोयासे तरेटी मां बदा बाल लागेला चे तम्jay विचारो ये अधि Напримерक आजे सामे शिकिराज बावा शिकिराज नी तरेटी मां फूरु इणी तरेटी नी पाल मां आप ड את भवना a अधिया दर्शन करिये वह आनन्थ है ज़िए अद्ध उप्धिक त्यान जएने अनुभव करिशो इस आनन्द शू चैसे अनन्द उसकी क्या बात कर सके आपन अनन्द शब्दों नो कहवानों न थे अनुभव विशय चैसे आप दा जो पाल लागी गया जाओ आपणे आपणा पाल नक्की करी लेवाना छे आवा तरेट इमा आपणा पाल लागे के नहीं के पची यहां घयडी यावी तेद रेवानु छे बक्ती नहीं आपणे डिसाइड करवानु छे आएक सारो एक अउसर छे वेश्णो जरूर नथी याद पाऊनी तो एतमे वारेम बर भूली जाओ छो एटले कऊँ छो 2008 शीरमन प्रभुकोकुलेश ब्रजी आत्रा कई तारेक 10 अक्टूबर अने यी 33 दिवस नो समय ब्रज रजमा ब्रज धाममा बेसीने ब्रज नी यात्रा सत्संग आनंद पच्ची तो त्यां भक्ति के भी थे जाए विचारो एक सारो आउसर छे वेश्णो खुब खुब आ मन्च थी आचारी पीड थी आप बधाने आ ब्रज यात्रा मा जोडावा माटे लाब लेवा माटे आवाहन करू जू तत्पर बनो अने आ यात्रा मा वेलासर पोतानो नामांकन कराओ यात्रा मा जोडाव ब्रज अभिलाशी बनो ब्रज वासी बनो अने इब्रज ना माध्यम थे भक्ति तरूण थाए ठाकुर्जी ने प्रसंता थाए अने जेनु प्रमाण या भागवत मा ब्रणदा वनम पुनह प्राप्यम नवी नेव सुरू पिणे नवी नेव के भक्ति ब्रजमाजी ने के भी थे गई नवी न थे गई नूतन भावो थी युक्त अने एम पन आपणा नवनित प्रियाजी आपणा धाकुर्जी एमने ए नवी नहीं व जोई ये नित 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 नव नव नित नवनित प्रियाजी हम ठाकुर्जी आपणा घरे बिरास्ताओ ये शेवा करताओ ये एन एने सु पसंद छे नित नित नव नित नव नित रोज नया नया माखन रोज नया नवा नवा भाव नवी नवी नभाव तो ये ब्रजमा जोई ने ब्रजमा जैने नवी नेव सु रूपीनी एवी आपणा अंदर रहेली भक्ती पन तरून थेई जश्यों ब्रजमा भक्ती तरून छे ज्ञान वेराग्यो ब्रुद्ध छे त्यां तो ये ब्रज भूमी आप बधा तत्पर बनों ठाकुर जी आप बधाने प्रेणा करे ए सद भावना इथी प्रगट करू छू तो ये भक्ती पोतानों दुखनी वात नारत जीने कहे छे अने हवे नारत जी कहे छे के कि ब्रज भूमी ने महिमा पने हुँ जानी गयो कि आ भ्रज मायवी ने आप तरून बनी गया धन्य छे आवी आ ब्रिंदावन भूमी कि जिया आपने सुन्दर नविन रूप धारन रूप आपने मलिव सर्व लोकमा आपनो प्रचार न करू आपना दुखने दूर न करू तो हुँ हरी नो दास नहीं हवे ए नारत जी संकल्प लिदो कि आपनो प्रचार बीजा बदा धर्मों ने गोण करी ने जो आपनो हुँ प्रचार न करू तो हुँ हरी नो दास नहीं एम बोली ने हुए आत्मा जल ली दुआ ने पचे वेद उपनी शदुना मंत्र बोली ने जल नो छिटकाओ करवा ला गया पर ओला तो बगासा खावा ला गया यह जागृत न थया एवा प्रमाद मा पड़ेला शुका में जागृत न थया कराण के नारत जी नी अंदर एक सात्विक अभिमान आवेओं के हुँ हरी नो दास नहीं जो हुँ जग मात मारो प्रचार न करू तो हुँ हरी नो घणा नी अंदर एवी भावना हुँ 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 करवानों ने हुँ करवानों ने मारे करवानों हुँ करवानों हुँ शब् प्रचार नो करू तो हुँ हरी नो दास में एकले आ कथा अपनने सिखवाड़े छे कि अभिमान साथे जो संत गुरु जनो पन परोकार ना कारे करवा माटे तत्पर बने तो एक कारे सिद्ध थतू न थी अवे विचारवा लागया कि कई रिते आप भक्तिना दुखने दूर करिये वचन आप्यू छे इमना अंदर रहेलू जे अभिमान तु ए मूल तह नश्ट थाई जाए पर ले आकाश्वाणी थाई सत्कर्म करो पने ये आकाश्वाणी ये स्पष्ट इमना कहुँ के कहुँ सत्कर्म करो अन्य सत्कर्म ये तमने कोई संत बताओ से कोई गुरू जन्नो आश्रेलो ये तमने बताओ से के कईू सत्कर्म करो प्रायह बद्धा ग्रंतो आगड़ श्रीमद पदनती लखातो श्रीमद भागवद गीता इतला माटेज कारण के श्रीमद इतले के शोभायुक्त अवे आ संसार माँ सर्वती अधिक शोभायुक्त तो कोण छे तो सर्वती शोभायुक्त तो भागवान स्वयम उनसे विशेश शोभा उनसे विशेश मदूर और कौन हो सकता है इतले तो शिमहाप्रवुजिये पन एशोभायुक्त जे सुरूप छे इनू वण्डन करता आप कहे छे अधरम मधरम वददम मधुरम नयनों मधुरं हसितों मधुरं प्रदयों मधुरं गमनों मधुरं जिनके एक एक अंग जिनकी एक एक चेश्टाएं जिनके एक एक कार्य जो मधुर है ऐसे मधुरादी पतिसी क्रिश्ण अने एमनूज आ वांग में स्वरूप एटले भागवत नी आगण श्री मधुपद राख्यों एटला माटेत तो भागवत नी आपणे यात्रा काडिये छिये आरती करिये छिये पूजन करिये छिये बद्दा ग्रंतों नी आरती पूजन धोड़े पूजा करिये छिये रे भागवत नी आपणे शुभायात्रा काडिये छिये आज सुन्दर पुथी यात्रा शुभायात्रा निकड़े उत्सा भाव पुर्वक वेश्ण वेमा जुडाया आनंद लिधो कानके ठाकुर्जी नी यात्रा छिये आको एक साधारन ग्रंत न थे हिटले ज आ ग्रंत न आगड़ शुरीमद त्या जगत्मा सर्वथी शुभाय युक्त भागवान छे अने भागवत एमनुज नामात्मक सुरूप छे हिटले शिमद भागवत नी अने कानेक व्याख्याओ करवामा आवी छे भागवत हा इदम भागवतम अथवा तो भक्ते भ्यह भागवता यद प्रोक्तम तद भागवतं जे शास्त्रमा भागवत तत्वनुँचिंतन करवामा आवी होए इनुद नाम भागवत अथवा तो भक्तो माटे भागवान द्वारा कहेलू शास्त्र ए भागवत तो आ ग्रंत मा भागवत शुरूपनुचिंतन करवामा आवी छे इटले आ भागवत छे घणा ग्रंतों मा भागवत नी अनेक व्याख्याव करवामा आवी छे एक बीजी व्याख्या अनुसार धर्मार्थ काम मोक्षाष्च वक्तिववन चतूष्टै ते प्राप्यन ते यतो नेन तसमा ध्रागवत शुरूपन। जे ग्रंत मा धर्म अर्थ काम मोक्ष नू निरूपन करवामा आवी होए जे ग्रंत धर्म अर्थ काम मोक्ष प्रदान करे इनू नामचे भागवत भागवत तत्तवनू चिंतन आमा छे हम किसका चिंतन कर रहे हैं आपड़े आपड़े कोना चिंतन मा होई ये छिए सवार्थी सांज सुधी कोना चिंतन मा लागेला छे हैं अन्य केवाई छे के भी जिवू चिंतन करो जैसी मती ऐसी गति अवे जो संसार नू चिंतन कर सो तो जिवू संसारी बंशे अन्य संसारी बंशे तो इन्य सू मलशे ना थी उश्याचार जी कहे छे अतह संसार दुखस्य के संसार सू छे संसार रज दुखनू कारण छे संसार नू मतलब अहेमता ममता हुँ अन्य मारू मैं और मेरा तो जान सुधी अहेमता ममता छे बुद्धिमा मनमा अन्य एना लिदे जो जीव संसार नू जिस मरण करतो रेशे चिंतन करतो रेशे तो जीव संसार परायन बंशे संसारी बंशे अन्य एना थी सू मलशे दुख अन्य एक बीजी बाजू आपणे कोई पण व्यक्ति एम इच्छा राखे चे के दुख नी निवृत्ती थाए आपणे जो दुख ने पकड़ी ने राखिये चिये अन्य एक बाजू एम पण इच्छा करिये के आ दुख जीवन माथी के विर्त निवृत्त थाए सुख कई दीते आवे त्रीजास कंद मापण विदूर जी ए मैत्री जी ने प्रश्न करे हो छे के प्रत्येक जीव जारे सुखना माटे कर्म करे छे तो इना जीवन मा दुख के मावे छे आपड़े संसार मा सुख छे एवू मानी लिदू छे बाकी सुख छे नी आभास माटे छे आभास छे केवल एटले तो समय नी साथे साधनों पात्रों बदा बदलाता जाई छे जिम नानु बारक हो होए सुख पहला नाना बारक में से मा मज़ा आवे मा मा मज़ा आवे आनन्द आवे समय के साथ साथ सुख के पात्र बदलते जाते है जो कोई पन संसार नी व्यक्ति के वस्तु मां सुख होए तो पचि ये सुख सर्वदा होवू जोई ये बधाना माटे होवू जोई ये पड़ एवू न थी एक ने जेमाती मजा आवे चे इज वस्तु बीजाना दुख नुँ काराण पन बनी शक्ये जेम कोई ने दुर व्यसन छे तमाकुमा आनंद मड़े चे इना सेवन करवा थी पर भूलती बीजो कोई जे नती इनुँ सेवन करतो एक खाई ले तो एना ती इना दुख मड़े चे परणतु जो ए दूर पदार्त मा जो सुख होई तो पची ए सुख बधाने मड़ू जो इए पर ये सुख बधाने नती मड़तू एनु मतलब एज है कि ए पदार्त मा सुख छेज नहीं क्योंकि सुख होता तो सबको मिलना चाहिए ना लेकिन सबको नहीं मिल रहा है जे मां आपणे कल्पना करवा लागी जाईए आपणे धारी लेए कि आना ती मन्य सुक मलशे धीरे-धीरे एमा ती मडवा लागे छे वास्तवीक मां एमा सुक छे नई अने एज पात्रों एज व्यक्ति धीरे-धीरे दुखना कारण पण बनता जाए छे अतह संसार दुखस्य निव्रति ब्रह्म बोधनम तो केवल और केवल एक आभास मात्र छे अने एनुज जो आपणे चिंतन करीशू संसार मिथ्या चेने एनुज चिंतन करीशू तो पते जीवन मिथ्या रुप बनी जशे यह चानकिया पन एनी निती मा कही हुचे के सुखस्य मूलम धर्म हां सुख का मुल धर्म है धर्म एव हतो हंती धर्मो रक्षती रक्षिता है जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है तो जेवू जेनुँचिंतन करीशू संसार नुचिंतन संसारी बनाऊशे दुख लाऊशे औने भगवान नुचिंतन भगवदिय बनाऊशे अने भगवान के वाँ छे पूर्ण मदह पूर्ण मिदम भगवान पूर्ण है पूर्णात पूर्ण मुदच्छते और संसार ये पूर्ण छे नई संसार पूर्ण काहा है तो ये अपूर्ण वस्तु अनों चिंतन करवानों शुलाग एकले तो आपना आचारियों पन आपने गायो ना गुपाल मन लागयो नरसाल लीला सुनी न सुबोधिनी न साधु संग पायो है रसिक कहे वारम वारला जहून आवे तो है मानव जन्म पायो है कहां लो कमायो है गायो ना गुपाल मन लागयो नरसाल लीला सुनी न सुबोधिनी न साधु संग पायो है रसिक कहे वारम वारला जहून आवे तो है मानव जन्म पायो है कहां लो कमायो है शहराई जी कह रहे हैं के बहिया तो कुछ शरम नी आ रही है तुने का कमायो माना उचन मुपाके का कमायो तेने तो मैंने तो पईजा कमाये एनी सेविंग्स करी अच्छा अने ते जेनी सेविंग्स करी अने जे तारी साथे आवानू छे एनी तो कई सेविंग्स करी नहीं धनानी भूमव पशवश्च गोश्टे भार्या ग्रहत्वारी जनस्ट मशाने देहश्च तायां परलो के मारगे धर्मान गोगच्छती जीव एक शास्त्र कहता है के धनानी भूमव जे धन कमावामा मनुष्य प्रब्रत छे धनमा दोश नथी धन कमावानी लालसा इच्छा धन आवश्यक्छिम्ना नथी परन्तु धनत जीवननू सार नथी एना पाचण आपने इटला गांडा धीजे यहने एना सीवाई बीजो आपनने समय मडेज नहीं समस्य त्यां छे अर्यामा रिख फिजिए स का दोश्यक्ट वालसा आपने लागवार स कर दोनी समस्यक्थ एना भी घड़ावार स कर दोनी मडेज़गा भी परन्तु भीज़गा जिए वावश्यक्ि तूनमा इना शोश्यक्ट अरा रवश्यक्ठी